So hello friends, welcome back again with a fresh new video. आप height बढ़ाना चाहते हो बट आपको रिजल्ट्स नहीं मिल रहा है। आज मैं आपको फाइव रीजंस बताऊंगा जिसके कारण से आपका height नहीं बढ़ रहा है। आउट ऑफ 100% ओनली 1% अपना height बढ़ा पाते हैं। रीजन क्यों जानते हैं? 99% लोग गलती करते हैं, टोटली गलती करते हैं, जिसके कारण से height नहीं बढ़ता है। मैं चाहता हूं कि आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखें। मैं आज आपका ज्यादा टाइम नहीं लेने वाला हूं, वीडियो पूरा शॉर्ट होने वाला है। एंड जिनको भी height बढ़ाने के लिए मेरे से ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना है, आप मेरा मेल आईडी पे कांटेक्ट करें। ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाता है थ्रू व्हाट्सएप चैट फैसिलिटी, तो उसके लिए आप मेरा मेल आईडी पे कांटेक्ट करें। एंड ट्रेनिंग का कॉस्ट बहुत लो है, हर कोई इजीली अफोर्ड कर सकता है। सो नंबर वन सबसे बड़ा रीजन क्या है, आपको रिजल्ट्स बहुत जल्दी चाहिए। आपने वर्कआउट करना 15 दिन ही स्टार्ट किया है, अभी आपको रिजल्ट्स चाहिए। एंड आपने एक ऐसा गोल बनाया है जो रियलिस्टिक नहीं है, एकदम पॉसिबल नहीं है, तो आपको रिजल्ट्स कैसे मिलता है? बहुत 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 स्लो, एंड आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका height बढ़ रहा है, ठीक है। तो आपको पेशेंस रखना होगा एंड कंसिस्टेंट होके काम करते रहना है। जब बढ़ना होगा वो बढ़ जाएगा, लेकिन आपको करते रहना है। तो आपको जल्दी रिजल्ट्स के बारे में सोचना बिल्कुल नहीं है। सेकंड रीजन क्या है, आप मेनली फोकस करते हैं स्ट्रेचिंग, हैंगिंग, रनिंग, जो कि टोटली गलत है। आपको ऐसा नहीं करना है। एंड मैक्सिमम बच्चे इसके ऊपर इसलिए फोकस करते हैं because stretching करना, रनिंग करना, हैंगिंग करना बहुत इजी है। एंड जो टफ एक्सरसाइजेस है उसको करना नहीं चाहते हैं। फिर एक एक्सक्यूज बना देते हैं कि इसको करने से height उग जाता है, मेरा पापा कहते हैं इसको करने से height उग जाता है, ठीक है। Those are totally myths, ठीक है। आपको ये सब मिथ्स दिमाग से हटाना है। हर एक एक्सरसाइज आपके लिए अच्छा होता है। तीसरा नंबर चीज क्या है, आपका मसल्स वीक है, आपका बॉडी में मसल मास कम है एंड आप अपना मसल्स को ट्रेन नहीं करते हो। भगवान ने आपको मसल्स क्यों दिया है? उसको ट्रेन करने के लिए, काम करने के लिए। लेकिन आजकल जो हमारा लाइफस्टाइल हो गया है, हमारा मसल्स प्रॉपरली ट्रेन नहीं होता है, ठीक है। उसके कारण से हमारा बॉडी एचजीएच हार्मोन कम बनाता है एंड यही हार्मोन आपका height बढ़ाता है। तो जब आप अपना मसल्स को ग्रोथ के लिए ट्रेन करेंगे, मसल ग्रोथ हाइपरट्रॉफी के लिए ट्रेन करेंगे, आपका बॉडी एचजीएच ज्यादा बनाएगा, ठीक है। तो हमेशा आपका फोकस रहना चाहिए कि मुझे अपना मसल्स को ट्रेन करना है। करते जाओ करते जाओ, एक दिन आपको रिजल्ट्स मिलेगा। एंड मसल्स को आप ट्रेन कहां पे कर सकते हो? घर पे भी कर सकते हो through body weight training, and gym जाके आप लोग वेट ट्रेनिंग कर सकते हो। चौथा रीजन जो है सबसे बड़ा रीजन है, आपका जो डाइट स्ट्रक्चर है टोटली सिंपल है एंड आपका डाइट एकदम बेकार है। डाइट को सही करना होगा तभी जाके आपको रिजल्ट्स मिलेगा। जब आप अपना डाइट को सही करेंगे आपको अपना बॉडी में बहुत सारा रिजल्ट्स देखने को मिलेगा। अगर आपका वेट बहुत कम है आपका वेट गेन होगा, मसल मास गेन होगा जब आप प्रॉपर एक्सरसाइज करेंगे। वरना अगर आपका डाइट सही नहीं है तो आपको किसी भी चीज में कुछ भी रिजल्ट नहीं दिखेगा, चाहे आपका वेट ज्यादा है, चाहे कुछ भी आपका बॉडी में किसी चीज का डेफिशिएंसी है। अगर आप अच्छा डाइट लेंगे तो आपका डेफिशिएंसी दूर हो जाएगा, आपका बॉडी रिजल्ट दिखाना स्टार्ट करेगा। ग्रोथ हार्मोन प्रोडक्शन बहुत ज्यादा डिपेंड करता है आपका डाइट पे। आप वैसा ही दिखते हो जैसा आप खाते हो, तो अपना डाइट को सही करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बहुत लोग क्या करते हैं, डाइट के नाम पे थोड़ा दूध पी लेते हैं, एक अंडा ऐड कर देते हैं, सुबह थोड़ा चना लेते हैं, अश्वगंधा ऐड करते हैं, फिर सोचते हैं यार अब मेरा height क्यों नहीं बढ़ रहा है। यार ये भी बहुत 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 सिंपल डाइट है। एंड उसके बाद और एक एक्सक्यूज बनाते हैं कि यार मेरे पास पैसा नहीं है, घर वाले सपोर्ट नहीं करते हैं। यार भगवान ने आपको हाथ पैर दिया है, दिमाग दिया है, तो आप अपना दिमाग लगाओ, अपना हाथ पैर चलाओ, वरना आप एक्सक्यूजेस देंगे एंड आपका बॉडी तो नहीं सुनेगा। मैं समझ सकता हूं कि आपके पास पैसा नहीं है, आपका पापा सपोर्ट नहीं करते, मम्मी सपोर्ट नहीं करती है, ठीक है, लेकिन यार आपका बॉडी नहीं समझेगा, नहीं समझेगा। बॉडी टोटली साइंस के ऊपर डिपेंडेंट है, ये बॉडी साइंस, ठीक है। तो बहाना बनाना छोड़ो और अपना काम में लग जाओ। फिर लास्ट रीजन क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप प्रोग्रेस करना चाहते हो, आपको हर हफ्ते मॉनिटर करना अपना प्रोग्रेस को। आपको प्रोग्रेस किसमें करना है, जो आप एक्सरसाइज कर रहे हैं उसमें प्रोग्रेस लाना पड़ेगा, कुछ ना कुछ चेंजेस लाना पड़ेगा। चाहे आप वर्कआउट इंटेंसिटी को चेंज करो, चाहे आप सेट्स को चेंज करो, चाहे आप रेप्स बढ़ाओ, कुछ एक्स्ट्रा एक्सरसाइजेस ऐड करो, ठीक है, कुछ दिन ऑफ करो। तो वर्कआउट रूटीन को चेंज करने का बहुत सारा तरीका है जिससे आप अपना वर्कआउट रूटीन को चेंज कर सकते हैं। थोड़ा बहुत चेंजेस लाना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सपोज पुलअप से स्टार्ट कर रहे हैं तो कभी-कभार पुशअप से स्टार्ट कर लो, तो आप एक्सरसाइजेस को ऑल्टर कर रहे हैं, स्वैप कर रहे हैं, ठीक? तो आपको हर एक चीज में प्रोग्रेस लाना है, चाहे आप वर्कआउट कर रहे हैं उसमें प्रोग्रेस लाना है, चाहे आप डाइट ले रहे हैं उसको बाय टाइम ठीक करते रहना है। तो उस हिसाब से आपको हर हफ्ते में खुद को ट्रैक करना है। फिर आपको ये देखना है कि आपका बॉडी में क्या कुछ चेंजेस आ रहा है। बस height को मत देखो, क्या आपका वेट में चेंज आ रहा है, क्या आपका स्ट्रेंथ में चेंज आ रहा है, क्या आपका स्टेमिना में चेंज आ रहा है। छोटा छोटा प्रोग्रेस दिखता है because आप नेचुरली कर रहे हैं, आप कोई दवाई कोई मेडिसिन नहीं ले रहे हैं, तो आपको छोटा छोटा प्रोग्रेस दिखेगा एंड उससे आपको पता चलेगा कि हाँ मैं सही ट्रैक पे चल रहा हूं, नहीं चल रहा हूं। एंड इसीलिए यार ट्रेनर चाहिए, गुरुजी चाहिए, टीचर चाहिए जो आपको सही गाइडेंस पे लेके जाए। एंड बहुत लोग ये बहाना बनाते हैं, यार मेरा बियर्ड आना स्टार्ट हुआ है, मेरा बॉडी हेयर आना स्टार्ट हुआ है, मेरा लेग्स पे हेयर आना स्टार्ट हुआ है, मेरा पेनिस बड़ा हो गया, मेरा ब्रेस्ट निकल गया। तो यार ये तब होता है जब आप प्यूबर्टी हिट करते हैं। तो जब आप प्यूबर्टी हिट करते हैं आपका ऑर्गन्स का साइज बढ़ता है, हेयर निकलना स्टार्ट होता है, तो उसी तरीके से आपका height भी बढ़ता है। तो ये सब में चेंजेस आया, लेकिन आपका height में नहीं आया, because, because height बढ़ाने के लिए बहुत चीज मैटर करता है। उसी तरीके से मसल बिल्डिंग में भी बहुत चीज मैटर करता है। अगर किसी का जेनेटिक्स अच्छा है तो उसका मसल ग्रोथ थोड़ा ज्यादा होगा, ठीक है, एंड किसी का अगर जेनेटिक्स थोड़ा खराब है तो उसका मसल बिल्ड थोड़ा कम होगा, लेकिन मसल ग्रोथ दोनों का होता है। किसी को थोड़ा ज्यादा रिजल्ट मिलता है, किसी को कम मिलता है। उसी तरीके से height भी जेनेटिक्स के ऊपर डिपेंडेंट होता है। किसी को ज्यादा रिजल्ट मिलेगा अगर मेहनत करेगा तो किसी को थोड़ा कम रिजल्ट मिलेगा, लेकिन रिजल्ट दोनों को मिलेगा। तो उसके लिए मेहनत करना बहुत जरूरी है, लाइफस्टाइल अच्छा होना बहुत इंपॉर्टेंट है। बियर्ड, हेयर ग्रोथ ये सब तो होते रहेगा, ठीक है, एंड आपको मेहनत करते रहना। तो इस वीडियो को एंड करना चाहता हूं, मिलता हूं नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। Until please bye, take care, love you.